आज एक और नई बाज के संघर्ष की कहानी के साथ मैं मीनू अग्रवाल आप लोगों के बीच में हूँ, जिसका शीर्षक है आदत बदलनी होगी। बाज के जीवन की सीख आपका पूरा जीवन परिवर्तित कर सकती है, कैसे आइए जानते हैं। एक राजा को किसी ने दो बाज के बेहद खूबसूरत बच्चे उपहार में दिए, क्योंकि राजा उनका पालन पोषण बहुत अच्छे ढंग से करना चाहता था, इसलिए उसने एक बहुत ही अनुभवी व्यक्ति को यह कार्य करने को सौंपा। कुछ समय के पश्चात राजा ने उन बच्चों की क्रियाओं से अवगत होने की इच्छा ज़ाहिर की। अतः उसने उस स्थान पर जाकर देखा जहाँ पर बच्चे पल रहे थे। अब बच्चे पहले से भी ज़्यादा सुंदर हो गए थे और बड़े हो गए थे। राजा अब उनको उड़ते देखना चाहता था। अतः राजा ने उस व्यक्ति से कहा कि इन बच्चों को उड़ा करके दिखाओ। पर संकेत मिलने के साथ ही दोनों बच्चे उड़े, लेकिन एक बच्चा तो आसमान की ऊंचाइयाँ छूने लगा और दूसरा थोड़ा सा उड़कर उसी डाल पर आ बैठा जहाँ से उड़ा था।
That they can never see coming. The bald-headed eagle.
राजा ने कारण जानना चाहा। तब उस व्यक्ति ने कहा, राजन, मेरी समझ से भी ये परे है। यह बच्चा ऐसा क्यों करता है? यह इस डाल को छोड़ना ही नहीं चाहता है। राजा तो क्योंकि दोनों बच्चों को प्यार करता था, अतः उसने अपने पूरे नगर में ढिंडोरा पिटवाया कि जो भी व्यक्ति इस बाज के बच्चे बच्चे को उड़ना सिखाएगा, मैं उसे स्वर्ण मुद्राओं से मालामाल कर दूँगा। खबर सुनने के साथ ही बहुत से अनुभवी व्यक्ति आए, परंतु सफल नहीं हो पाए। कुछ दिनों के पश्चात राजा ने देखा, दोनों बाज के बच्चे आसमान में कलाबाजियाँ कर रहे थे। राजा ने उस व्यक्ति को दरबार में लाने को कहा जिसने ये अद्भुत कार्य किया था। एक साधारण से किसान को राज दरबार में लाया गया। पहले तो राजा ने उसे बहुत सारी स्वर्ण मुद्राएँ दी और कहा, मैं तुमसे बहुत खुश हूँ, बस तुम मुझे यह बताओ कि यह कार्य कैसे संभव हुआ। किसान बोला, राजन, मैं तो अनपढ़, भोला भाला और गरीब किसान हूँ, ज़्यादा ज्ञान की बातें नहीं जानता हूँ। बस मैंने तो उसी डाल को काट दिया जिस डाल पर वह बच्चा बैठने का आदी हो चुका था। जब उसे बैठने का स्थान नहीं मिला तो वह अपने साथी के साथ आसमान की ऊंचाइयों को छूने लगा।
In an eagle, there's all the wisdom in the world. The Philippines.
तो इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? बाज के बच्चे की भांति हम सबको भी ऊपर उठना है, लेकिन हम सबकी ये आदत होती है कि जो कर रहे होते हैं उसमें कोई भी परिवर्तन नहीं करना चाहते हैं। अपनी क्षमताओं को भूल वही घिसी पिटी जिंदगी जीना चाहते हैं।
क्या हमें भी अपनी ज़िंदगी में उड़ान भरने के लिए उस डाल को काटने की आवश्यकता है जिस पर हम भूलवश बैठे हैं तथा ऊपर नहीं उठना चाह रहे हैं? क्योंकि मेहनत एवं इच्छा शक्ति भी तभी काम आती है जब उसका सही दिशा में उपयोग किया जाए।